एक बात कहूँ, किसी का हाथ तभी पकड़ना जब आप हर मुसीबत में उसका साथ दे सको। नमस्कार, आदाब एंड हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मैं हूँ Sonal and you are welcome to my channel. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है 369 Nikola Tesla manifestation technique. So let's start the video. हम बात करने वाले हैं 369 निकोला टेस्ला की मैनिफेस्टेशन टेक्निक के बारे में। क्या है ये 369 नंबर और क्यों 369 नंबर ही इसका दिया हुआ है और क्यों 369 डिजिट ही कहा गया है इस टेक्निक को? इतना ज़्यादा पावरफुल है ये टेक्निक, क्यों सिर्फ 369 ही इतना पावरफुल टेक्निक है? क्योंकि 369 अकॉर्डिंग टू निकोला टेस्ला 369 एक डिवाइन नंबर है, एक दिव्य नंबर जिसे कहा जाता है। सर्कल होता है 360 डिग्री का और 3 प्लस सिक्स होता है 9, 360 का हाफ होता है 180, 1 प्लस एट होता है 9, 180 का हाफ होता है 90, 9 इज इक्वल टू 9, क्योंकि ज़ीरो की तो कोई खैर वैल्यू नहीं होती। 90 का हाफ करोगे या उसका हाफ करोगे, आप जितने भी हाफ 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 करते जाओ ना, आपको डिजिट मिलेगा 9। ऐसे बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा और आप जितनी बार भी इसको ट्राई करोगे आपको नंबर डिजिट 9 ही मिलेगा। पिछली वीडियो में मैंने आपको 17 सेकेंड्स ऑफ मैनिफेस्टेशन टेक्निक के बारे में बताया था। अब उस 17 सेकेंड की मैनिफेस्टेशन टेक्निक को आप इस 369 निकोला टेस्ला की मैनिफेस्टिंग, मैनिफेस्टेशन टेक्निक के साथ जोड़ दीजिए तो सोचो ये कितनी पावरफुल हो जाएगी। अगर आपने मेरा 17 सेकेंड ऑफ मैनिफेस्टेशन का टेक्निक वीडियो नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। 17 सेकेंड्स इतना ज़्यादा पावरफुल टेक्निक है कि ये सीधा अगर आपने किसी थॉट को होल्ड कर लिया जिसे आप पाना चाहते हो या जो आप पाना चाहते हो, उस थॉट को आपने होल्ड कर लिया 17 सेकेंड्स के लिए, तो वो सीधी बात आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाती है और आपकी रियलिटी को शेप देती है। अब इस 369 को 17 सेकेंड्स के साथ कैसे जोड़ना, इस 369 की टेक्निक को करना कैसे है? आपने एज यूजुअल जैसे हम मेडिटेशन करते हैं, योगा करते हैं, आपने एक कंफर्टेबल प्लेस को ढूंढना है जहाँ पे आपको रत्ती भर भी डिस्टर्बेंस ना मिले, क्योंकि डिस्टर्बेंस हुआ तो डिस्ट्रैक्शन हुआ, आपका पूरा का पूरा धरा का धरा रह जाएगा फिर। इसलिए डिस्टर्बेंस होना बिल्कुल भी नहीं है। आप एक जगह बैठ जाइए, अगर आपने कोई जर्नल तैयार की है तो आप उस जर्नल में लिख सकते हो, नहीं तो आप एक नॉर्मल बुक और पेन ले सकते हो या पेपर और पेन भी ले सकते हो।
अब आपने करना क्या है, आपने सबसे पहले deep breathing deep breathe out कीजिए। इसको पॉजिटिव एनर्जी के साथ करना है। अगर आप दुखी हो, परेशान हो, रो रहे हो, किसी बात पे फ्रस्ट्रेट हो, तो वो टाइम पे प्लीज़ मत कीजिएगा। जब भी आप खुश मन मन से हो ना, आपका मूड बहुत अच्छा हो ना, वो ही टाइम पे कर दीजिएगा, क्योंकि हम जब एनर्जी को एनर्जेटिक होते हैं ना, तो वो ही हमारी फ्लो बाहर जाती है। तो एनर्जेटिक होना, पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है। आप शांति से बैठ जाइए, अपने मन को, अपने दिमाग को शांत कीजिए। उसके बाद आपने आपका जो भी डिज़ायर है, आप जिसे भी फुलफिल करना चाहते हो, आप जो भी पाना चाहते हो, उसको आप सोचिए आपको क्या चाहिए। आपको डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है। आपका डिसीजन फ्लक्चुएट नहीं होना चाहिए कि आज मुझे ये चाहिए, कल मुझे वो चाहिए। अगर आपने डिसाइड कर लिया आपको क्या चाहिए, आपने उस थॉट को आपने जो डिसाइड किया, उसने आपने थ्री टाइम्स, तीन बार आपने 17 सेकेंड्स के लिए वो मिनिमम होना चाहिए, क्योंकि मैंने बताया था अकॉर्डिंग टू अब्राहम हिक्स 17 सेकेंड्स का थॉट्स अगर आपने होल्ड कर लिया, वो आपकी सबकॉन्शियस माइंड को जा, माइंड में जाता है और आपकी रियलिटी को शेप देता है। इसीलिए 17 सेकेंड्स तक तो मिनिमम आपने लिखनी है। अगर आपको अपना रिश्ता खूबसूरत करना है तो आपने लिखना है my relationship is blessed with so and so person. आपने वो मिनिमम 17 सेकेंड्स तक लिखना है तीन बार। एक लाइन लिखी, दो लाइन लिखी, तीन लाइन लिखी, आपने ये मॉर्निंग में लिखना है। सुबह उठ के आपने ये चीज़ लिखनी है। उसके बाद आपने लेट गो कर देना है, बुक बंद करके लेट गो करना है। फिर दोपहर को खाना खाने के बाद आपने वो मॉर्निंग में तीन बार लिख लिया, एक स्पेस देके, एक लाइन छोड़ के फिर आपने छः बार ये लिखना है with the same positive energy, with the same feelings, with the same emotions. आपने वही चीज़ जो आपने मॉर्निंग में लिखी थी वही चीज़ आपने छः बार लिखनी है। Six times you, you need to write the same thing with the same feelings, with the same emotions को आपने एक्टिवेट करके वही चीज़ लिखनी है। फिर वापस से बुक बंद करके you need to let it go. Let go करना बहुत ज़रूरी है। फिर रात को सोने से पहले the same thing you need to write, एक लाइन छोड़ के the same thing you need to write nine times. Nine times आपने ये लिखना है और बुक बंद करके ये आपकी यहीं पे शट डाउन होता है। शट डाउन होने के बाद आता है let go process. Let go करना बहुत ज़रूरी। जब आपने, आपको पता है आपने ये चीज़ को बड़े दिल से, इमोशंस के साथ, फीलिंग्स के साथ लिखा है, तो लेट गो कर दीजिए। अगर आप लेट गो करना जल्दी सीख जाओगे तो यूनिवर्स तक आपकी बात पहुंच जाएगी, वरना आप होल्ड करोगे तो यूनिवर्स तक आपकी बात नहीं पहुंचेगी। बिना डाउट के, डर के, घबराहट के, भारीपन से, इन सब चीज़ों से दूर रह के आपको ये चीज़ें लिखनी है। अगर आपके मन में डाउट है, पॉइंट परसेंट भी डाउट, और आपने ये लिखा और लेट गो कर दिया, तो वो फिर वो काम नहीं करेगा, फिर वो हो जाएगा टाइट टाइट फिस, टाइट टाइट फिस हो जाएगा, काम नहीं करेगा वो। इसलिए with full confidence, with full faith के साथ आपने ये लिखना है।
आपने ये कितने दिन लिखना है? Thirty three days. Thirty three, three plus three is equal to six, और forty five days, four plus five is equal to nine, तो होता है थ्री सिक्स नाइन का ये टेक्निक। थर्टी थ्री डेज लिखोगे तो आपकी मर्जी है, फोर्टी फाइव डेज लिखोगे तो आपकी मर्जी है। और मैं बताना भूल गई, अगर इसको ट्वेंटी वन डेज भी लिख सकते। Twenty one days, two plus one is equal to three, thirty three days, three plus three is equal to six, forty five days, four plus five is equal to nine, तो होता है थ्री सिक्स नाइन। थ्री तीन बार जब आप लिख रहे हो, फर्स्ट मॉर्निंग में आपने तीन बार लिखा तो आप मांग रहे हो। Ask, believe and receive. Six times when you are writing, आप बिलीव कर रहे हो कि आपको ये चीज़ मिलेगी। रात को जब आप नौ बार लिख रहे हो तो आप रिसीव कर रहे हो कि यूनिवर्स से आपको वो चीज़ मिल गई। समझ गए? मॉर्निंग में आपको तीन बार लिखना है, आफ्टरनून में आपको छः बार लिखना है, इवनिंग में आपको नौ बार लिखना है। सेम चीज़ लिखनी है, नई चीज़ नहीं लिखनी है, वो ही सेम चीज़ आपको लिखनी है। अब आप इसको ट्वेंटी वन डेज़ तक कर सकते हो, थर्टी थ्री डेज़ तक कर सकते हो या फोर्टी फाइव डेज़ तक कर सकते हो। तीनों भी पावरफुल है, तीनों भी इफ़ेक्टिव है। यह आपकी मर्ज़ी है आपको कितने दिन करना है। और जितने भी दिन करो, आपका मन से विश्वास के साथ, पॉजिटिव एनर्जी के साथ, विद फुल ऑफ वाइब्रेशन के साथ होगा तो ये उतनी जल्दी काम करेगा। और आप जिसे भी पाना चाहते हो या जो भी आप चाहते हो वो आप तक चीज़ अपने आप पहुंच जाएगी। मिलूंगी आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए इस टेक्निक को फॉलो कीजिए और साथ ही मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर हफ्ते के जो ट्यूसडे और सैटरडेज़ को मैं वीडियो बनाती हूँ आप तक पहुँचे। और जब आप इस टेक्निक को फॉलो करें तो आप मुझे बताइएगा टेक्निक फॉलो करके आपको कितना मज़ा आया, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और कुछ सवाल होंगे तो वो भी मुझे बताना। मिलूंगी आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, लव you.